नमस्कार प्रिय दर्शकों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल प्राचीन ज्ञान सच्चा ज्ञान में। प्रिय दर्शकों, हम आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। आज फिर हम आपके लिए एक खास जानकारी लेके आए हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं अदृश्य होना, एक ऐसी साधना जिसको पाने के बाद आप दुनिया के सबसे धनी व्यक्ति बनेंगे। एक ऐसी सिद्धि जिसको पाने के बाद दुनिया के सबसे सर्वश्रेष्ठ इंसान बन जाएंगे। प्रिय दर्शकों, आज हम आपको बताने वाले हैं अदृश्य होना, यानी कि आप दुनिया को देख सके, दुनिया आपको ना देखे। एक ऐसी सिद्धि जिसको पाने के बाद हर इंसान की संपूर्ण इच्छाएं पूरी होती हैं, संपूर्ण उसका जीवन सार्थक हो जाता है। प्रिय दर्शकों, आपने सुना होगा, आपने टीवी सीरियल वगैरह में देखा भी होगा, या आप शास्त्र पढ़ते हैं, ग्रंथ पढ़ते हैं तो उनमें आपने देखा भी होगा कि हमारे ऋषि मुनि, संत महात्मा, संत महात्मा ये लोग अंतर्ध्यान हुआ करते थे, एक दूसरे स्थान पे प्रकट हुआ करते थे, एक दूसरे स्थान से दूसरे स्थान पे अदृश्य होके चले जाते थे। प्रिय दर्शकों, अदृश्य होना भी, अंतर्ध्यान होना भी वही अदृश्य सिद्धि है। प्रिय दर्शकों, यदि आप इस सिद्धि को विधि पूर्वक नियम अनुसार करते हैं तो आपको जरूर से जरूर ये फलदायी होगी। ये साधना, यह सिद्धि हमें एक साधु से प्राप्त हुई है। हम बहुत छोटे थे उस समय की बात है। एक बुजुर्ग साधु हमारे ग्राम में आया करता था। उनके पीछे हजारों लोगों की भीड़ लगी रहती थी, उसे ढूंढते रहते थे, मगर वो साधु हर किसी को दिखाई नहीं देता था। जिसका भाग्य अच्छा हो, जिसका नसीब साथ देता हो, जिसके कर्म अच्छे हो, ऐसे इंसान को वो साधु मिलते थे, ऐसे इंसान को वो आशीर्वाद अपना प्रदान करते थे। उन्हीं साधु की ये सिद्धि है। उन साधु के पास यह सिद्धि हमने अपनी आंखों से प्रत्यक्ष देखा है। प्रिय दर्शकों, अपना दिल थाम के बैठ जाइए।
हम जो आपको बताने वाले हैं, बड़ी विचित्र साधना है, बड़ी विचित्र साधना है, बड़ी विचित्र सिद्धि है। प्रिय दर्शकों, साधना कुछ इस प्रकार है। फागुन के महीने में, फागुन के महीने में खंजन चिड़ी जो होती है, खंजन पक्षी होता है। फागुन मास के महीने में खंजन पक्षी आपको पकड़ना है और उसका एक अच्छा पिंजरा बनवाना है। पकड़ के उस पिंजरे में उसको रखो। प्रिय दर्शकों, फागुन मास के महीने में खंजन पक्षी की आपको तलाश करनी है। यदि आपको मिल जाता है, खंजन पक्षी की चोंच बहुत पतली होती है और वो हमेशा फूलों का रस चूसने का काम करती है, भोजन में सिर्फ फूलों का रस लेती है। प्रिय दर्शकों, ये पक्षी यदि आपको मिल जाता है, इसको पकड़ के तुरंत किसी अच्छे पिंजरे में, साफ सुथरे पिंजरे में इसको बंद करें। बंद इसको श्रावण मास के महीने तक रखना है। इसके विषय में हमारे शास्त्रों में भी लिखा है, फागुन महीनो आवियो खंजन ले अपनाए, फागुन महीनो आवियो खंजन ले अपनाए, श्रावण मास सुहावनो मनवंचित फल पाए, श्रावण मास सुहावनो मनवंचित फल पाए। हे प्रिय दर्शकों, हम आपकी जानकारी के लिए बता दें, फागुन के महीने में आपको खंजन पक्षी को पकड़ना है और पिंजरे में रखना है। पिंजरे में रखने के बाद इसको जो दाना पानी आप देंगे वो पिंजरे में ही देना है। पिंजरे को कभी खुला ना छोड़ें। इस पक्षी को जो पानी आपको पिलाना है वो शिवलिंग पे चढ़ा हुआ पानी आपको पिलाना है। इसका विशेष ध्यान रखें। सबसे पहले पानी लीजिए, पानी में दूध डालिए, एक पतासा डालिए, उस पानी को शिवलिंग पे चढ़ा दीजिए। जब शिवलिंग से पानी उतर के नीचे आए, उस पानी को आप इकट्ठा कीजिए। इकट्ठा करने के बाद उस पानी को किसी कटोरी में डाल के पिंजरे में रख दीजिए। बस यही नित्य क्रम आपको रोज करना है। दाना जो भी अपने हिसाब से आप खिलाना चाहें वो आप पिंजरे में डाल सकते हैं। इसी नियम अनुसार आपको श्रावण मास तक यह क्रिया करनी है। जब श्रावण मास का महीना आएगा, कुछ दिन निकलने के बाद वे पक्षी, वो खंजन चिड़िया आपको पिंजरे में दिखना बंद हो जाएगी। आपको लगेगा कि किसी ने पिंजरा खोल तो नहीं दिया, खंजन पक्षी उड़ तो नहीं गया, लेकिन ऐसा नहीं है। खंजन पक्षी उसी पिंजरे में है, क्योंकि वो अदृश्य हो चुका है, इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा है। बस फिर क्या है, आप सीधा पिंजरे को तरीके से खोले। इस तरीके से पिंजरा बनवाना है कि आपका सिर्फ हाथ अंदर जाए, बाकी और खुला ना रहे। यदि आजू बाजू में खुला रहता है तो चिड़िया आपकी निकल जाएगी, कुछ हाथ नहीं लगेगा, मेहनत बेकार हो जाएगी। इसलिए उसका दरवाजा भी आपको इसी तरीके से बनवाना है कि सिर्फ आपका हाथ अंदर जाए। फिर आप हाथ अंदर डालिए और टटोलते हुए पिंजरे में हाथ डाल के टटोलते हुए उस खंजन पक्षी को पकड़ लीजिए। पकड़ के उसके सिर में, खंजन पक्षी के सिर पे मोर के जैसी किलंगी होगी, उस किलंगी को निकाल लीजिए। बस यही आपके काम की चीज है, यही आपको दुनिया का सबसे धनी व्यक्ति बनाएगी। प्रिय दर्शकों, अब इस किलंगी को निकाल के पक्षी को उड़ा दीजिए। अब आपको करना कुछ इस तरीके से है, 5 ग्राम चांदी, 5 ग्राम सोना, शुद्ध सोना, दोनों को मिक्स करवा के इसकी एक छोटा सा ताबीज बनवाएं। उस ताबीज में जो पक्षी की किलंगी आपने निकाली है उसको इसके अंदर रख दें और ताबीज को बंद कर दें। फिर इस ताबीज को शिव जी के मंदिर में ले जाइए। धूप ध्यान, धूप ध्यान नववेद ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए इस ताबीज को धूप ध्यान से अर्पित कीजिए। उसके बाद जब भी इस ताबीज को आप अपने मुख में रखेंगे, आप अदृश्य हो जाएंगे। आप दुनिया को देख सकते हैं, दुनिया आपको नहीं देख सकती। प्रिय दर्शकों, ऐसी विचित्र सिद्धि, ऐसा प्राचीन ज्ञान जो आज लुप्त होता जा रहा है, हमारे भारत का ये प्राचीन ज्ञान, अद्भुत ज्ञान लुप्त होता जा रहा है। हमारी ये छोटी सी कोशिश प्राचीन ज्ञान को आम जन तक पहुंचाएं, आम जन कल्याण के लिए आम जन तक पहुंचाना है। प्रिय दर्शकों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें, बेल आइकन ऑन करना ना भूलें, ताकि हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। जी नमस्कार, धन्यवाद।